दोस्तो, IPL 2023 के मिनी ओक्सन के start होने से पहले मिनी IPL का ओक्सन start होने जा रहा है जिसका official date अब से कुछ देर पहले reveal हो चुका है तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मिनी IPL का ओक्सन के सतारीकों कितने बज़े से start होगा औक्सन का स्तीधा लाइप परसारन कहां पढ़किया जाएगा तो ये वीडियो काफी ज़्यादा important है इसलिए आप लोगों से request करूँगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंतक जोड़ देखे वीडियो को दिल से एक लाइक जोड़ करे और वीडियो के नीचे से rate color के सब्सक्राइब बटन को किलिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले notification bell को प्रेस कर ले तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं तो फ्रेंट सबसे पहले हम आपको बता दे कि अगर आप IPL से related कोई भी नीचे सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलिग्राम पर फॉलो करें टेलिग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगा तो चलिए फ्रेंट सब्सक्राइब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मिनी IPL के ओक्सन से related कम्पलीट इनफरमेशन दे देते हैं तो सबसे पहले हम आपको बता दे कि मिनी IPL में IPL की टीमों ने टोटल 6 टीम परचेज किया है जहां पर सभी 6 टीमों के प्लियर्स की लिष्ट के बारे में बात करें तो MI Cape Town की टीम ने कैगी सुरबाडा, डेवल्ड, ब्रेविस, रासिद, खान, लियाम, लिविगेश्टन और सैम करन को अपने स्क्वाइड में परचेज किया है और इसके बाद जोहां इस बर्ग सुपर किंग्स की टीम के बारे में बात करें तो इस टीम ने डेविड मिलर, कॉर्बिन, इसके बाद जौस बटलर और ओबेड मौकोई को अपने स्क्वाइड में सामिल किया है और इसके बाद प्रिटोडिया कैपिटल्स के बारे में बात करें तो प्रिटोडिया कैपिटल्स की टीम ने एनरिक नौड़ किया और यहाँ पर Empertorius को अपने squad में auction से पहले सामिल किया है और इसके बाद Sunriders Stern Cape के बाड़े में बात करें तो इस team ने Aiden Markaram और O Bartman को अपने squad में सामिल किया है और इसके बाद Durban franchise के बारे में बात करें तो इस team ने Quinton D.Cock Jason Holder, Kyle Myers Rissi Top ले और P. Subrayan को अपने squad में sign कर लिया है यानि कि mini IPL के auction से पहले सभी team में इन players को draft के तहत अपने squad में sign कर चुकी है तो अब बात करते है mini IPL के auction date के बाड़े में तो mini IPL South Africa T20 League को बोला जा रहा है जिसमें IPL की team ने टोटल 6 team purchase किया है और इस IPL के auction के date के बाड़े में बात करें तो CSA T20 League के officials ने बता दिया है कि यहाँ पर 19 सितमबर को mini IPL का auction देखने को मिलेगा जहाँ पर 19 सितमबर को यह auction है साम के समय में Indian Time के according start होगा और इस auction में काफ़ी सारे start players पर bidding चलेगी जहाँ पर सभी टीमों को 2 million dollar का purse balance मिल चुका है तो 19 सितमबर को mini IPL का auction होगा और इसके बाद यह सभी छे टीमें अपना-पना squad officially reveal कर देगी और highly chance है कि YouTube पर ही mini IPL के auction का live broadcast किया जाएगा तो यही था mini IPL के auction date और live streaming से related complete information है वीडियो पसंद आई है तो like करे चैनल को subscribe करे तो friends मिलते हैं next video में